Hello students, welcome to Misostudy and welcome to my class. Today we are going to discuss few questions from the chapter that is General Principle and Isolation of Elements. कुछ अच्छे क्वेश्चंस करेंगे जो बिल्कुल आपके लिए डेफिनेटली हेल्पफुल होगा। मैंने इस चैप्टर को बहुत ज़्यादा नहीं इलाबरेट किया है, छोटे छोटे चीज़ों में मैंने उसको कन्वर्ट कर दिया है, जिससे आपका थोड़ा हेल्प भी हो जाएगा और थोड़ी बुक भी देख लोगे बच्चों तो आपके काम हो। जिसमें लिंगम डायग्राम मैंने आपको अच्छे तरीके से बता दिया, वो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट था। अगर उस पर आपका कमांड है तो मैक्सिमम इस चैप्टर में से क्वेश्चन आपके आ जाएंगे। बाकी थ्योरी है कि भाई इसका हैलाइड ओर्स कौन सा है, ऑक्साइड और कौन सा है, बस just that is the thing. चलो अब स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर वन से। क्या है देखो तो क्वेश्चन नंबर वन बच्चों, क्वेश्चन नंबर वन कहता है that is PB which is present as impurity in silver. देखो पीबी जो होता है सिल्वर में एज अ इम्प्यूरिटी होता है, यानी अगर मैं बात करूं मोल्टन मास ले लूं, मोल्टन मास मतलब इसमें आपका एजी भी है और साथ में इम्प्यूरिटी भी है। बहुत अच्छी बात है। Again I am repeating, Ag plus impurity. चलो बहुत अच्छी बात है, ये आपका मोल्टन मास है, ठीक है। अब इसमें इम्प्यूरिटी में आपको क्या है, बेसिकली इसमें बोल रहा है कि इसमें पीबी है, तो कहता है Pb which is present as impurity in silver is removed by which process. Simple सी बात है, Ag plus impurity, impurity क्या है पीबी। अब पीबी आपको पता है पीबी को हटाना है और पी अगर टेम्परेचर थोड़ा हम बढ़ा दें, अगर if we increase the temperature, अगर टेम्परेचर मैं उसको हाई टेम्परेचर में बदल दूं तो ये कन्वर्ट हो जाता है बच्चों किस में, पीबीओ में। आ गया समझ में, लेड ऑक्साइड में, ठीक। अब ये लेड ऑक्साइड में कन्वर्ट हो गया और इसको हम लोग लेड ऑक्साइड में in the form of lead oxide remove कर लेते हैं एजी से। इसके लिए हम लोग क्या करते हैं, एक बड़ा सा बर्तन ले लेते हैं, क्यूपल जिसको कहा जाता है। क्यूपल में हम लोग क्या करते हैं, मोल्टन मास डाल देते हैं, जो molten mass Ag plus impurity है इसके अंदर। बहुत अच्छी बात है, मोल्टन मास हमने डाल दिया, एजी प्लस उसके अंदर इम्प्यूरिटी डाल दिया। क्यूपल जो होता है एक, एक सीमेंट और का बना हुआ एक जो है ना आ, ओवल शेप का आपका एक ये होता है, बर्तन होता है। इसमें मोल्टन मास ले लिया और हमने इसमें क्या कर दिया, टेम्परेचर राइज कर दिया, हाई टेम्परेचर। जैसे ही टेम्परेचर आपका राइज हो गया, पीबी ऑक्सीडाइज होके किसमें बन गया, पीबी लेड ऑक्साइड में चेंज हो गया, और इस लेड ऑक्साइड को हमने रिमूव कर दिया सिल्वर से। क्या कोई प्रॉब्लम वाली बात है? नहीं सर। तो अगर आपसे कोई पूछे कि Pb which is present as impurity in silver is removed by, तो क्यूपल में लिया, that process is called simply cupellation. कौन सा प्रोसेस है बच्चों? क्यूपलेशन। तो अगर आपसे ये क्वेश्चन का आंसर पूछा जाए, क्यूपलेशन प्रोसेस आप बता देना। क्लियर? तो question number one we will say that is C is the correct option. Now I am going to rub this part and let's move to the next question. Next question की तरफ हम बढ़ चलते हैं बच्चों। थोड़ा सा ध्यान देना, नेक्स्ट क्वेश्चन आपका क्या है। अगर आप इस चीज़ को थोड़ा सा ध्यान दे के वर्क करोगे तो आपकी वर्किंग बहुत अच्छी हो जानी है। Next question number two, which of the following is not a halide ore. बोलता है कौन इसमें हैलाइड ओर नहीं है। कोई प्रॉब्लम वाली बात है? कोई प्रॉब्लम नहीं है। देखो अगर मैं बात करूं क्रायोलाइट की, क्रायोलाइट का फॉर्मूला होता है N A three A L F six. जानते हो ना, एलुमिना में मिक्स करते हैं एल्युमिनियम के इसमें एक्सट्रैक्शन में, बिल्कुल। अब देखो इसमें फ्लोरीन है, यानी इसको हैलाइड ओर में हम बात करेंगे, ये हैलाइड ओर में है। Then there come philosopher, philosopher का फॉर्मूला होता है सी ए एफ टू, इसमें भी हैलाइड है, हेलोजन है, फ्लोरीन है, तो ये भी हैलाइड ओर है। अच्छा, अगर मैं बात करूं हॉर्न सिल्वर की, तो हॉर्न सिल्वर का फॉर्मूला क्या होता है बच्चों? ए जी सी एल होता है। होता है क्या? यानी इसमें भी हेलोजन है। अब अगर मैं बात करूं लिमोनाइट की, क्या लिमोनाइट में आपका जो है होता है, लिमोनाइट का फॉर्मूला होता है जेड एन सी ओ थ्री। क्या कोई प्रॉब्लम वाली बात है? लिमोनाइट, सॉरी पार्डन पार्डन गलत हो गया, लिमोनाइट नहीं है, कैलेमाइन का फॉर्मूला होता है, पार्डन। लिमोनाइट का फॉर्मूला होता है बच्चों F E two O three into three H two O. Clear? Yes. तो which of the following is not a halide ore, तो कौन सा हैलाइड ओर नहीं है? By looking at this we can say limonite. Limonite जो होता है इसमें जो है हैलोजन नहीं होता। और आपको पता है कि भैया अगर आपसे ओर की कैटेगरी को डिवाइड करने बोले तो याद करो मैंने बताया था ऑक्साइड, अगर ऑक्सीजन हो तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं? ऑक्साइड ओर। अगर हेलोजन हो, फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन और आयोडीन, उसको हम लोग क्या बोलते हैं बच्चों? हैलाइड ओर्स। अच्छा, अगर आपका कार्बोनेट हो सी ओ थ्री तो उसको हम लोग बोलते हैं कार्बोनेट ओर। उसके बाद आपका जो होता है सल्फेट ओर भी आता है। उसके बाद आपका जो है नाइट्रेट ओर भी आता है, बहुत अच्छी बात है। Then there comes nitrite ore, नाइट्राइट और भी आपका आता है, ठीक है। Oxide, halide, carbonate, sulphate, nitrate, nitrite, ये सब और हैं, और भी बहुत सारे आते हैं बच्चों, ठीक है। सल्फाइड और भी आता है, तो इनमें से सल्फाइड ओर्स भी, यानी सल्फर है तो सल्फाइड ओर्स हैं, नाइट्रेट है एन ओ थ्री तो आपका नाइट्रेट और है नाइट्राइट, ठीक है, सल्फेट हो गया, एस ओ फोर हो, कार्बोनेट हो, तो ये सब ओर के डिफरेंट कैटेगरीज में आ जाते हैं। तो हेलोजन नहीं है तो हैलाइड ओर नहीं होगा। तो कौन सा आंसर होगा question number two, we will say that is D is the correct option. D आपका करेक्ट ऑप्शन है। क्या कोई प्रॉब्लम वाली बात है? नहीं सर, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। तो चलो इनको रब करते हुए हम लोग आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट लेवल की तरफ। जो नेक्स्ट लेवल है वो हमारा क्या है उस चीज़ को हम थोड़ा सा समझ लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थ्री की हम बात करते हैं। Question number three, slag. Slag is formed by the reaction. याद करो मैंने बताया था अगर किसी भी मेटलर्जिकल प्रोसेस, मेटलर्जिकल ऑपरेशन में किसी मेटल ओर में के साथ अगर कोई एसिडिक इंप्योरिटीज होती है, एसिडिक इंप्योरिटीज होती है, तो उस एसिडिक, जैसे सपोज करो एस आई ओ टू, अगर एसिडिक इंप्योरिटीज होती है तो उसको रिमूव करने के लिए हम एक केमिकल सबस्टेंस उसमें मिक्स करते हैं, उस केमिकल सबस्टेंस को हम लोग बोलते हैं फ्लक्स। अगर एसिडिक इंप्योरिटीज हैं तो हम कौन सा फ्लक्स मिलाते हैं, बेसिक फ्लक्स मिलाते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल एफ ई ओ, दोनों मिलके क्या बन जाता है, F E S I O three, और इसको बोला जाता है बच्चों क्या, slag. This is the slag formation, ठीक है। अब अगर आपके पास बेसिक इंप्योरिटीज हैं, ध्यान रखना इंप्योरिटीज हैं, अगर बेसिक इंप्योरिटीज हैं तो उसको रिमूव करने के लिए जो केमिकल सबस्टेंस डाला जाता है उसको हम लोग बोलते हैं एसिडिक फ्लक्स। और एसिडिक फ्लक्स जो होता है फिर से आपका मिक्स होके क्या बना देता है बच्चों, स्लैग। जैसे इस बार बेसिक इंप्योरिटीज मैंने डाल दिया एफ ई ओ और एसिडिक फ्लक्स डाल दिया एस आई ओ टू। जरूरी नहीं कि ये हमेशा इंप्योरिटी भी होती है, ये आपका जो होता है फ्लक्स भी हो सकता है। तो आपका बन गया फिर से क्या, एफ ई ऐसा, ऐसे जोड़ी नहीं, F E O C A O भी हो सकता है। अगर भैया नहीं, अलग थोड़ा सा अलग एग्जांपल लेना है तो सी ए ओ डाल दो, तो आपका क्या बन जाएगा बच्चों, C A S I O three. लो ये आपका और एक स्लैग का फॉर्मेशन हो गया। तो स्लैग कैसे बना समझ में आ गया बिल्कुल। तो यहाँ क्वेश्चन में क्या रहा है, slag is formed by the reaction of acidic flux plus acidic impurity, wrong. Basic flux plus basic impurity, no, opposite होना चाहिए। Acidic plus plus basic impurity, acidic flux plus basic impurity, यानी थर्ड जो है आपका करेक्ट ऑप्शन है। तो अगर एसिडिक इंप्योरिटीज हो तो बेसिक फ्लक्स डालो, और बेसिक इंप्योरिटीज हो तो एसिडिक फ्लक्स डालो, you will get the answer. So for question number three we will say that is C is the correct option.
Now let's move to the next question, question number 4। क्या है क्वेश्चन नंबर 4, थोड़ा सा ध्यान से समझो। क्वेश्चन नंबर 4 में दिया which of the following does not contain copper. अच्छा, आपको पता है ब्रास, ब्रास क्या है? एलॉय। एलॉय क्या होता है? Alloy is an homogeneous mixture of two और मोर मेटल और metal and non metal. Generally metal का ही देखता है। जैसे ब्रास, ब्रास में कंपोजिशन जनरली किसका होता है? ब्रास जो होता है एलॉय होता है C U plus Z N का, ठीक। ब्रॉन्ज किसका एलॉय होता है? ब्रॉन्ज एलॉय होता है C U plus S N का। और एजुराइट किसका एलॉय होता है? फॉर्मूला होता है C U three C O three whole twice into O H whole twice. और कैलामाइन का फॉर्मूला क्या होता है बच्चों? Z N C O three. यही तो पूरा फॉर्मूला होता है। अब कहता है which of the following does not contain copper, किसमें कॉपर नहीं है देख के तुम बता दो। Sir is very simple, D is the correct option. जो कैलामाइन है इसमें आपका क्या है, कॉपर नहीं है। सो क्वेश्चन नंबर 4 के लिए हम बिल्कुल कह देंगे that is D is the correct option. Now I am going to rub this part, अब मैं इसको रब करता हूं बच्चों और बढ़ चलते हैं नेक्स्ट सेगमेंट की तरफ। क्या है नेक्स्ट सेगमेंट, उस चीज को थोड़ा सा हम देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 5 की तरफ हम लोग बढ़ चलते हैं। Question number 5, which of the following type of iron can be welded easily. अच्छा, कहता है किस आयरन को हम इजीली वेल्ड कर सकते हैं। आयरन का टाइप जो हम जानते हो, pig iron, cast iron, wrought iron और स्टील। आपको पता है सबसे कम जो है आयरन का जो कॉमर्शियल फॉर्म ऑफ आयरन है वो क्या है आपका, रोट आयरन है। क्या बोला मैंने, that is commercial form of iron is wrought iron. Wrought iron में जो होता है कार्बन का परसेंटेज जो होता है वो 0.2 से 0.5% के बीच में होता है। Again I am repeating, that is wrought iron में जो कार्बन का परसेंटेज होता है 0.2 से लेकर 0.5% इसमें क्या होता है बच्चों, कार्बन होता है। क्या कोई प्रॉब्लम वाली बात है? नहीं। So if anyone ask you which of the following type of iron can be welded easily, so the answer will be wrought iron, that is B is the correct option. Again I am repeating question number 5, B is the correct option. क्या कोई प्रॉब्लम वाली बात है? नहीं सर, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। तो आगे बढ़ चलते हैं बच्चों। यस सर, बिल्कुल बढ़ चले। आगे जब हम क्वेश्चन नंबर 6 देखते हैं, ये बोलता है सेलेक्ट द करेक्ट मैचिंग। आपको पता है कि जो टर्म मैंने बताए थे पायरोमेटलर्जी, मतलब मेटलर्जिकल जैसे स्मेल्टिंग हो गया, गोल्ड स्मिथ प्रोसेस हो गया, स्मेल्टिंग हो गया, ये जो ऐसे प्रोसेस जो हाई टेम्परेचर पे कैरिड आउट हो वो मेटलर्जिकल ऑपरेशन किस कैटेगरी में आ जाता है? पायरोमेटलर्जी में आ जाता है। जैसे रिडक्शन प्रोसेस भी होता है ना, बिल्कुल। तो भैया पायरोमेटलर्जी में एक्सट्रैक्शन ऑफ एफई बिल्कुल सही है, आयरन का एक्सट्रैक्शन पायरोमेटलर्जी में भी होता है, हाई टेम्परेचर पे होता है। इलेक्ट्रोमेटलर्जी, इलेक्ट्रोमेटलर्जी मतलब जो हाईली रिएक्टिव मेटल्स होते हैं जैसे Na, K, Al, N, alkali metal, alkaline earth metal, Al, ठीक है, इनका जो होता है वाया, इनका जो रिफाइनिंग या इनका जो आपका क्या बोलते हैं मेटलर्जिकल ऑपरेशन होता है, इनके क्या बोलते हैं हम लोग इलेक्ट्रो वाया इलेक्ट्रोलाइसिस प्रोसेस, तो इलेक्ट्रिसिटी का यूज करके आता है। तो एक्सट्रैक्शन ऑफ एल्यूमिनियम बिल्कुल इलेक्ट्रोमेटलर्जी का ही पार्ट है, बिल्कुल सही है। हाइड्रोमेटलर्जी आपको पता है कि जो सबस्टेंस है, जो ओर्स है, उसको हमने एक सुटेबल रिएजेंट से ट्रीटमेंट करते हैं जो वाटर सॉल्युबल होता है, ठीक है, और इनका एक वाटर सॉल्युबल सॉल्यूशन के थ्रू होता है, कॉम्प्लेक्स फॉर्मेशन होता है। तो हाइड्रोमेटलर्जी एक्सट्रैक्शन ऑफ AU, AG और AU के लिए तो होता ही है हाइड्रोमेटलर्जी। तो भैया पायरो एक्सट्रैक्शन ऑफ Fe बिल्कुल सही है, इलेक्ट्रोमेटलर्जी एक्सट्रैक्शन ऑफ एल्यूमिनियम बिल्कुल सही है, हाइड्रोमेटलर्जी एक्सट्रैक्शन ऑफ AU बिल्कुल सही है, यानी तीनों जो हैं बिल्कुल करेक्ट हैं और हम इसका आंसर बोल सकते हैं sir all above are correct. Question number six we will say that is D is the correct option. Now I am going to rub this part. अब मैं इसको रब करता हूं और बच्चों आगे बढ़ चलते हैं नेक्स्ट सेगमेंट की तरफ। क्या है नेक्स्ट सेगमेंट, उसको तुम समझ लेना, उसको तुम समझ लेना। Now question number seven, aluminium is oxidised in. अच्छा, एल्यूमिनियम ऑक्सीडाइज्ड होता है, ये तो सारा एल्यूमिनियम का प्रोसेस है, एल्यूमिना को लेके एल्यूमिनियम बनाते हैं, लेकिन एल्यूमिनियम ऑक्सीडाइज्ड किस में होता है? याद करो, एल्यूमिनियम ऑक्सीडाइज होना मतलब एल्यूमिनियम किस में बदल जाता है, A L two O three. अगर मैं इलिंगम डायग्राम की बात करूं तो नीचे अगर आ जाता है, नीचे में कौन आता था याद करो, मैंने बताया था कैल्शियम आता था, मैग्नीशियम आता था, एल्युमिनियम आता था, देन आपका chromium and so on, Fe other आते थे। यानी एल्युमिनियम के पास पावर है सामने वाले जो दूसरे लेस रिएक्टिव होंगे उसको ऑक्सीडाइज्ड कर, उसको रिड्यूस्ड कर देने का, यानी it will act as an reducing agent. जैसे आयरन का ऑक्साइड ले लो Fe2O3 या क्रोमियम के ऑक्साइड ले लो Cr2O3, जब इनको हम एल्युमिनियम के साथ ट्रीटमेंट करते हैं तो रिडक्शन प्रोसेस टेक प्लेस होता है और ह्यूज अमाउंट में एनर्जी रिलीज होती है, और इस प्रोसेस को हम लोग क्या बोलते हैं, thermite process, alumino thermite process. Rail rail track की वेल्डिंग में इसी का तो काम आता है। क्या बनता है आपका Fe और निकल जाता है बच्चों क्या, Al2O3।
three. तो ऐसे रिएक्शन में ही तो एल्युमिनियम ऑक्सीडाइज हुआ, ये रिड्यूस्ड हो गया और ये एल्युमिनियम क्या हो गया, ऑक्सीडाइज हो गया। क्यों? क्योंकि एल्युमिनियम का यूज हम एज अ रिड्यूसिंग एजेंट कर सकते हैं, जो एल्युमिनियम से एलिंगम डायग्राम में अपर आता है, यानी जिसके लिए डेल्टा जी की वैल्यू एल्युमिनियम से कम नेगेटिव होती है। याद करो एलिंगम डायग्राम में बताया था ना इस तरीके से, डेल्टा जी और टी के बीच में यहां सबसे नीचे आ रहा था आपका एम जी, देन कैल्शियम, उसके बाद आपका आ रहा था एल्युमिनियम, फर्दर सो ऑन। जो ऊपर वाला जाएगा ऊपर वाले को नीचे वाला क्या कर सकता है, रिड्यूस कर सकता है, यानी they will act as an reducing agent. तो एल्युमिनियम ऑक्सीडाइज किस प्रोसेस में होता है सर? एल्युमिनियम ऑक्सीडाइज जो होता है एल्यूमिनोथर्माइट प्रोसेस में होता है। Again I am repeating, aluminium is oxidised in aluminothermite process. तो क्वेश्चन नंबर सेवन का बिल्कुल इजी आंसर है, that is D is the correct option. Clear? Yes sir, completely clear. Now I am going to rub this part. अब मैं इसको रब करता हूं बच्चों और बढ़ चलते हैं क्वेश्चन नंबर एट की तरफ। क्वेश्चन नंबर एट में आपका आ जाएगा question number eight, blister copper. Blister copper जानते हो? याद करो कॉपर के एक्सट्रैक्शन को आपने पढ़ा होगा। ब्लिस्टर कॉपर क्या होता है? देखो, mixture of Cu2S and Cu2O, नहीं, Cu2S with some FeS, मतलब FeS as a impurity, impurity sorry, Cu2S with some FeO, नहीं, फिर वो इंप्योरिटीज है। Metallic copper with one to two percent impurity. याद करो, आपको आपने बुक में भी देखा होगा कि जो आपका ब्लिस्टर कॉपर होता है बच्चा, ब्लिस्टर कॉपर जो होता है उसमें 96 से लेकर 99% जो होता है प्योरेस्ट फॉर्म ऑफ कॉपर होता है। Again I am repeating, purest form of copper, और इसमें ओनली वन टू टू परसेंट ही आपका क्या रहता है, इंप्योरिटी रहती है। Again I am repeating, that is it contains only one to two percent impurity. यही है आपका क्या बच्चों, blister copper. Again I am repeating, this is a blister copper. तो सीधा सीधा इसका आंसर हो जाएगा D is the correct option, that is blister copper is metallic copper with one to two percent impurity, यानी वन टू टू परसेंट जो है आपका इंप्योरिटी अगर इसमें आ जाए, that is called blister copper. चलो बहुत अच्छी बात है, रब कर दूं, बिल्कुल थ्योरी पार्ट है, थ्योरी वाले पार्ट को अच्छे तरीके से कर लो और मैक्सिमम नंबर ऑफ क्वेश्चन इसमें से प्रैक्टिस कर लो, आपका वर्क हो जाना है। क्वेश्चन नंबर नाइन की तरफ मैं बढ़ चलता हूं। क्वेश्चन नंबर नाइन कहता है in the extraction of copper from malachite. Malachite का फॉर्मूला क्या होता है बच्चों? C U F E S two, यही मैलासाइट का फॉर्मूला होता है। Which process is required to produce C U O, C U O from the ore. क्या ये फॉर्मूला मैलासाइट का सही है? नहीं सर, ये मैलासाइट का फॉर्मूला नहीं होता। मैलासाइट का फॉर्मूला होता है C U C O three C U O H whole twice, ये कॉपर पायराइट्स है। यस सर, बिल्कुल बिल्कुल सही कह रहे हो। तो कहता है कि in the extraction of Cu from malachite which process is required to pro, जब इसका हमारा वर्किंग होता है तो ये कार्बोनेट ओर है, कार्बोनेट ओर को अगर ऑक्साइड ओर में चेंज करते हैं तो सिंपल एक प्रोसेस का नाम हम जानते हैं कैल्सिनेशन। कौन सा प्रोसेस होता है बच्चों? सर कैल्सिनेशन प्रोसेस हो जाता है। तो अगर आपसे पूछे in extraction of copper from malachite which process is required to produce CuO from CuO from ore, sir the process is very simple, the process we are going to discuss here that is calcination. ये प्रोसेस आपका क्या हो जाएगा? कैल्सिनेशन प्रोसेस हो जाएगा। तो क्वेश्चन नंबर नाइन, नाइन का हम लोग क्या बोलेंगे बच्चों? C is the correct option. Again I am repeating, nine का क्या हो जाएगा? C is the correct option. Now last question आपके पास है, लास्ट क्वेश्चन आपके पास क्या दिया हुआ है? Copper matte is extracted from copper pyrite. Copper matte is extracted from copper pyrite ore by heating it in a blast furnace. बहुत अच्छी बात है। The method is based on the principle. क्या हो जाएगा? कॉपर पायराइट का फॉर्मूला होता है C U F E S two, ये बड़ा ब्रेकडाउन होके बनेगा C U two S F E S plus S O two. ये सी यू टू एस बाद में बदलेगा सी यू टू ओ में या सी यू ओ में, और फर्दर आपको क्या मिल जाएगा? आपका कॉपर का फॉर्मेशन हो जाएगा। तो कहता है copper matte is extracted from copper pyrite ore by heating it in a blast furnace. गरम, ब्लास्ट फर्नेस में गरम करते हैं। The method is based on the principle that copper has more affinity for oxygen than sulfur at high temperature. Iron has less affinity for oxygen than sulfur at high temperature. Sulfur has less affinity for oxygen at high temperature. Copper has less affinity for oxygen than sulfur at high temperature. इसीलिए तो SO2 का फॉर्मेशन होता है। तो अगर आपसे पूछा जाए कि the method is based on the principle that copper has less affinity for oxygen than sulfur at high temperature. So question number 10 के लिए हम लोग क्या बोलेंगे कि sir D is the correct option. तो मैंने इन छोटे-छोटे क्वेश्चनों के साथ आपको चीजें बता दी, कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लिए हैं, इससे भी अच्छे अच्छे क्वेश्चंस आप घर में करो, प्रैक्टिस करते जाओ। अगर कोई आपको डाउट होता है तो हमारे मीजो की वेबसाइट में आ जाओ, पूछ लो, कहीं कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। तो चलो एक बार रिव्यू कर लेते हैं बच्चों। रिव्यू में क्या आता है थोड़ा देख लो। क्वेश्चन नंबर वन अगर आपसे कहता है कि Pb which is present as impurity in silver is removed by cupellation, cupel में उसको गर्म करते हैं, बिल्कुल। Which of the following is not a halide ore, मैंने आपको क्या बताया, limonite, Fe2O3 into 3H2O does not contain, uh, halogen, it is oxide ore. Question number 3, slag is formed by acidic flux plus basic impurity से बनता है, बिल्कुल। Question number 4, which of the following does not contain copper, कौन कॉपर कंटेन नहीं करता, कैलामाइन। फार्मूला क्या होता है, ZnCO3। अब which of the following type of iron can be welded easily, कौन सा easily, wrought iron, wrought iron commercial form of iron होता है जिसमें 0.2 से लेकर 0.5% तक आपका क्या होता है, कार्बन होता है। क्वेश्चन नंबर 6, इसमें क्या ऑल ऑफ द अबव सही है, पायरो इलेक्ट्रो हाइड्रो मैं बता चुका हूं। Question number 7, aluminium, aluminium is oxidised in thermite process, that is called aluminothermite process, rail track welding वगैरह के काम में आता है इसको, आ, काफी ज्यादा अमाउंट में एनर्जी निकलती है, एक्सोथर्मिक प्रोसेस है। ब्लिस्टर कॉपर क्या होता है, metallic copper with 1 to 2% purity, बिल्कुल सही, impurity sorry. Question number 9, in the extraction of copper from malachite, which process is required to produce CuO, CuO from ore? That the process is called calcination. 9 का C. Question number 10, copper matte is extracted from copper pyrite ore by, by heating it in blast furnace. The method is based on the principle that copper has less affinity for oxygen than sulfur at high temperature. That is D is the correct option. Question number 10, we will say D is the correct option. I hope ये सब चीजों से आप familiar हो चुके हो। नेक्स्ट क्लास में कुछ नए, एक नए चैप्टर के साथ आपसे फिर मिलते हैं। तब तक के लिए खुश रहे, आबाद रहे, bye bye, thank you so much.